Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, previous year questions paper के सीरीज का ये पंद्रहवां सीरीज है। जितने भी प्रीवियस ईयर में विगत वर्षों में क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रत्येक टॉपिक से, उन सभी क्वेश्चंस को मैं टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ, जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। दोस्तों, डेली बेसिस पे आप इस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि दोस्तों सफलता एक दिन में नहीं मिलती है। यदि आप किसी पत्थर पे एक ही बार पानी गिरा देंगे तो कभी फूटता नहीं है, बल्कि धीरे धीरे बूंद बूंद करके लगातार गिराएंगे तो वो पत्थर फूटने में सक्षम हो जाता है। उस पत्थर को तोड़ने में वो पानी बूंद बूंद करके लगातार सक्षम हो जाता है। इसलिए दोस्तों, लगातार किसी चीज में कंसिस्टेंसी बहुत ही जरूरी है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का सीरीज क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर के लिए आवश्यक सूक्ष्म तत्व है। इसमें से आपको छांटना है मैग्नीशियम, आयोडीन, लौह, सोडियम में से आवश्यक सूक्ष्म तत्व कौन सा है। तो दोस्तों, यदि आप रासायनिक अणु, केमिकल एलिमेंट्स, कंपोनेंट्स के बारे में पढ़े होंगे तो इसका आंसर आप जरूर दे देंगे। तो इसमें पूछा है कि कौन सा मानव शरीर के लिए आवश्यक सूक्ष्म तत्व है। तो दोस्तों, जो मैग्नीशियम और सोडियम है ये दीर्घ तत्व मुख्य तत्व में आते हैं, जबकि आयोडीन और लौह तत्व ये सूक्ष्म तत्व में आते हैं। तो इसका सही आंसर होगा बी और सी, आयोडीन और लौह। दोस्तों, जैसा कि हमारे रासायनिक अणुओं को, हमारे शरीर में तत्वों को कुल मिलाकर के इक्कीस तत्व पाए जाते हैं, उन तत्वों को दो भागों में डिवाइड किया गया है, कार्बनिक यानी जैविक या ऑर्गेनिक कंपाउंड एंड दूसरा अकार्बनिक तत्व यानी कि अजैविक भी कह सकते हैं या इनऑर्गेनिक कंपाउंड। जैविक तत्व जो ऑर्गेनिक होता है, जो कार्बनिक पदार्थ होता है दोस्तों, वो हमारे शरीर में छियानवे परसेंट भाग मानव शरीर में बना होता है। कार्बनिक पदार्थ के ऑर्गेनिक पदार्थ के चार अणुओं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, नाभिकीय अम्ल, यानी कि इसमें से कौन-कौन से पाए जाते हैं, ये सब पदार्थ बने होते हैं ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन से।
तो ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन ये पूरा मिला करके हमारे शरीर का छियानवे परसेंट, छियानवे दशमलव दो परसेंट भाग बनाते हैं। और वही अकार्बनिक पदार्थ जिसे इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स बोलते हैं, ये तत्व जो है हम इसमें कार्बन नहीं होता है, ये तीन दशमलव आठ परसेंट मानव शरीर का भाग बनाती है। आगे चल पे इस पर क्वेश्चन आएगा, ठीक है। ये तीन दशमलव आठ परसेंट भाग बनाती है और ये हमारे शरीर में बांटा गया है इनऑर्गेनिक यानी अकार्बनिक पदार्थों को दो भागों में, दो तत्व, अकार्बनिक तत्वों को दो भागों में बांटा गया है। एक अधिभार तत्व या, यानी कि मुख्य खनिज लवण जिसे मेजर मिनरल्स बोलते हैं, एंड दूसरा सूक्ष्म मात्रिक तत्व जिसे ट्रेस मिनरल्स या माइनर मिनरल्स या सूक्ष्म तत्व कहते हैं। तो मेजर मिनरल्स में आपका कैल्शियम जो दीर्घ तत्व होता है उसमें calcium, phosphorus, potassium, sulphur, sodium, chlorine, magnesium आता है। जबकि जो सूक्ष्म तत्व होता है, लघु खनिज लवण होता है जिसे ट्रेस मिनरल्स भी कहते हैं, वो हमारे शरीर में कम मात्रा में पाया जाता है, जैसे कि iron, cobalt, copper, zinc, iodine, chromium, molybdenum, manganese, selenium और फ्लोरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शरीर के लिए अनिवार्य अमीनो अम्ल कौन सा है? शरीर के लिए अनिवार्य अमीनो अम्ल कौन सा है? चार ऑप्शनों में से दोस्तों, तो शरीर के लिए अनिवार्य अमीनो अम्ल इसमें है ऑप्शन नंबर सी लाइसिन। कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी लाइसिन शरीर के लिए अनिवार्य अमीनो अम्ल है। जैसा कि दोस्तों अमीनो अम्ल को हमारे शरीर में अमीनो अम्ल 20 से 22 अमीनो अम्ल पाए जाते हैं। जो आवश्यक अमीनो अम्ल होता है वो भोज्य पदार्थों से बाहरी तौर से प्राप्त किया जाता है हमारे शरीर को, वो 9 होते हैं। और जो अनावश्यक अमीनो अम्ल होता है जिसे शरीर स्वयं निर्माण करता है भोज्य पदार्थों के पाचन के बाद, वो 13 होते हैं। तो कुल मिलाकर के 22 अमीनो अम्ल होते हैं, कहीं कहीं पे 20 भी मिल जाता है दोस्तों। तो 9 आवश्यक अमीनो अम्ल एंड 13 अनावश्यक अमीनो अम्ल होता है। 9 आवश्यक अमीनो अम्ल होता है leucine, isoleucine, lysine, methionine, phenylalanine, threonine, valine, tryptophan, histidine आदि आपके आवश्यक इन अमीनो अम्ल होते हैं। तो इसमें ऑप्शन कौन सही है? लाइसिन आपका अनिवार्य अमीनो अम्ल होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि इंसुलिन की हरकत को उत्तेजित करता है और इसकी कमी से मधुमेह यानी डायबिटीज हो सकता है। यह पनीर, सीरा और हरी फूलगोभी में पाया जाता है। यहाँ पे डॉट डॉट है, यानी यह क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा पदार्थ है जो इंसुलिन की हरकत को उत्तेजित करता है और इसकी कमी से मधुमेह यानी डायबिटीज हो सकता हो सकता है। यह पनीर, सीरा और हरी मिर्च, हरी फूलगोभी में पाया जाता है। इसका सही आंसर है क्रोमियम। क्रोमियम क्या करता है दोस्तों, ये हमारी इंसुलिन की हरकत को उत्तेजित कर देता है और जिससे हमारे शरीर में मधुमेह की होने की आशंका रहती है। जो क्रोमियम होता है दोस्तों, यह पनीर, आलू, हरी फूलगोभी, सीरा, लहसुन आदि में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार सोडियम की एक दशमलव सात ग्राम मात्रा प्रतिदिन, यानी कि अर्थात कितना ग्राम नमक प्रतिदिन से अधिक नहीं लेनी चाहिए। विश्व स्वास्थ्य डब्ल्यू एच ओ के अनुसार सोडियम की एक दशमलव सात ग्राम मात्रा प्रतिदिन लिया जाता है। अर्थात इसके कहने का तात्पर्य है कि कितना ग्राम नमक से प्रतिदिन से अधिक नहीं लेना चाहिए। तो इसका सही ऑप्शन है पांच gram, option number C. Next question है कि एक मानव शरीर के वजन का कितना हिस्सा खनिज तत्वों का बना होता है। जैसा दोस्तों अभी मैं तुरंत बताई हूं कि हमारे शरीर में अणुओं को, तत्वों को दो भागों, भागों में बांटा गया है, कार्बनिक, अकार्बनिक यानी ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक। कार्बनिक यानी ऑर्गेनिक में आपका ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन जो छियानवे दशमलव दो परसेंट भाग बनाता है। एंड जो अन इनऑर्गेनिक होता है, अकार्बनिक पदार्थ जो खनिज लवण होते हैं, खनिज तत्वों का हमारे शरीर में, हमारे शरीर के वजन का चार परसेंट भाग या तीन दशमलव आठ परसेंट होता है। यहाँ पे चार परसेंट दिया है तो चार परसेंट भाग बना होता है। दोस्तों मिनरल्स जो खनिज तत्व होते हैं ये अल्प मात्रा में शरीर में खपत होती है, परंतु इनके बिना शरीर की सुचारू क्रियाशीलता को बनाए रखना असंभव है। स्वस्थ दांतों, अस्थियों, मांसपेशियों आदि के लिए खनिजों की आवश्यकता अति महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि शरीर का सत्तर परसेंट हिस्सा बना होता है किस चीज का? जैसा कि आप सबको पता है, पानी से। हमारा सत्तर परसेंट हिस्सा जो होता है वो पानी से बना होता है। जबकि हमारे मांसपेशियों में कितना जल पाया जाता है दोस्तों? पचहत्तर परसेंट। प्लाज्मा में कितना पाया जाता है? नब्बे परसेंट। ये सब आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा स्वस्थ आहार का एक आवश्यक घटक है? पास्ता, मछली, ब्रेड, पानी, कौन है आवश्यक घटक? तो पानी हमारे स्वस्थ आहार का एक आवश्यक घटक है। यह एक अकार्बनिक यौगिक है, यानी इनऑर्गेनिक तत्व है। जैविकी दृष्टिकोण से जल में कई प्रकार के विशिष्ट गुण पाए जाते हैं जो जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसलिए जल स्वस्थ आहार की दृष्टि से भी आवश्यक घटक माना जाता है। साठ से सत्तर परसेंट हमारे शरीर में जल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मानव शरीर की बनावट में प्रोटीन का अनुपात होता है। मानव शरीर की बनावट में प्रोटीन का अनुपात कितना होता है? सत्रह परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोटीन किसको मजबूत बनाता है? तो सही ऑप्शन है पेशी ऊतक। जैसा दोस्तों बार बार बताया गया है कि प्रोटीन हमारे ऊतकों, कोशिकाओं, टूटे फूटे अंगों को मरम्मत करता है, रिपेयर करता है। तो इसका सही ऑप्शन होगा पेशी ऊतक को मजबूत बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंडे में किस प्रकार का प्रोटीन पाया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, ग्लोब्यूलिन। अंडे में ग्लोब्यूलिन पाया जाता है, जबकि केसीन जो होता है वो दूध से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक औसत कार्यशील महिला के लिए प्रतिदिन कितना प्रोटीन लेना उपयुक्त बताया जाता है? इसका सही ऑप्शन है छियालीस ग्राम। प्रोटीन जो है दोस्तों ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन से बने होते हैं। नाइट्रोजन की उपस्थिति के कारण ही प्रोटीन को कार्बोहाइड्रेट्स और वसा से अलग पदार्थ समझा जाता है, पदार्थ बनाती है। दोस्तों जो का, कार्बोहाइड्रेट्स वसा होता है वो ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और कार्बन से बना होता है, जबकि प्रोटीन कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन, एक, एक नाइट्रोजन अलग पदार्थ जो है वो प्रोटीन में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर के वजन के हिसाब से प्रति किलोग्राम अनुमानित अधिकतम कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा क्या है? शरीर के वजन के हिसाब से प्रति किलोग्राम अनुमानित अधिकतम कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कितना है? तो पंद्रह ग्राम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इम्यून सिस्टम कार्य प्रणाली को विकसित करने के लिए तथा मसल ब्रेकडाउन को रोकने के लिए खिलाड़ी कौन सा फूड सप्लीमेंट लेते हैं? इसका सही ऑप्शन है ग्लूटामाइन। दोस्तों, मसल ब्रेकडाउन मसल्स को बिल्ड करने के लिए ग्लूटामाइन लिया जाता है, एक प्रोटीन होता है जो ग्लूटामाइन एक अल्फा अमीनो अम्ल होता है जो शरीर में प्रोटीन निर्माण के लिए आवश्यक होता है। यह इम्यून सिस्टम कार्यप्रणाली को विकसित करने और मसल ब्रेकडाउन को रोकने के लिए रोकने हेतु खिलाड़ियों द्वारा फूड सप्लीमेंट के रूप में लिया जाता है, जैसे फूड लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोटीन का पाचन होता है कहाँ पे होता है दोस्तों? सबसे पहले भोजन जाता है हमारे ग्रास नली से होते हुए, आइसोफेगस से होते हुए कहाँ पे जाता है? अमाशय यानी स्टोमक में जाता है। तो हमारे आमाशय में जाते ही उसको किससे किससे मुलाकात होता है? एचसीएल से होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, and pepsin, rennin, gastric lipase से होता है। तो जो उसमें पेप्सिन होता है वो प्रोटीन का प्रोटीन को पेप्टोन में बदल देता है, यानी कि पहले पाचन उसमें हमारे स्टोमक में आमाशय में होता है प्रोटीन का, उसके बाद आमाशय से हो जाता है छोटी आंत में। छोटी आंत में जाते वक्त जो छोटी आंत का पहला भाग डेनुनम होता है, वहां पे अग्नाशय से निकलने वाले जो एंजाइम्स होते हैं एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन, उसमें जो उसमें से जो ट्रिप्सिन होता है वो छोटी आंत में डेडुनम में आकर के प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदल देता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि प्रोटीन का पाचन कहाँ होता है? तो सबसे पहले आमाशय में होता है, फिर छोटी आंत में होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? उदर एवं छोटी आंत में, ऑप्शन नंबर डी, उदर एवं छोटी आंत में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से कौन दूध का प्रोटीन जातीय तत्व है? जैसा कि आप सबको पता है कैसीन जो है वो दूध का प्रोटीन जातीय तत्व है दोस्तों। हमारे आमाशय में pepsin, rennin, gastric lipase enzymes पाए जाते हैं, जिसमें से रेनिन जो होता है वो दूध को कैसीन में बदलने के काम करता है। दोस्तों दूध में एक पूर्ण आहार होता है और इसमें प्रोटीन की मात्रा तीन दशमलव तीन प्रतिशत पाई जाती है। और दूध का जो धवल रंग होता है वो कैसीन की उपस्थिति के कारण ही होता है, कैसीन के कारण ही उसका रंग धवल प्रकार का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, और इसमें एल्ब्यूमिन नामक अन्य प्रोटीन भी पाया जाता है दूध में। ठीक है, अन्य नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन अंतिम रूप से टूटता है, किसमें टूटता है?
अमीनो अम्ल में। यही पूछ देगा कार्बोहाइड्रेट अंतिम रूप में किसमें टूटता है, किसमें टूटता है? तो ग्लूकोज में। एंड वसा किसमें टूटता है? तो ट्राइग्लिसराइड, ग्लिसरॉल या अमीन फैटी एसिड में टूटता है। ठीक है, यानी सूक्ष्म पोषक तत्वों में टूट करके वो हमारे शरीर में जाकर के ऊर्जा में कन्वर्ट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से क्या प्रोटीन का स्रोत नहीं है? अंडे, मांस, दूध, तेल, जैसा कि option number C correct answer, तेल वसा का स्रोत है न कि प्रोटीन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर के टूटे फूटे मांसपेशियों को ठीक करने के लिए कौन, निम्न में से क्या आवश्यक है दोस्तों? जैसा कि आप सब लोग टिक लगा दिए होंगे सही आंसर का option number B correct answer protein. ये हमारे मांसपेशियों, ऊतक, जितने भी शरीर की मरतक, मरम्मत संबंधी कार्य होता है वो सभी कार्य करता है हमारा प्रोटीन। चाहे बाल उगाने की बात हो, चाहे त्वचा को मरम्मत करने की बात हो, चाहे नाखून, मांसपेशी, ऊतक, कोशिका, सभी की टूटे फूटे ऊतकों की मरम्मत करता है, इन मांसपेशियों को स्वस्थ रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छोटे बच्चों के आहार में अधिकतम मात्रा में शामिल होना चाहिए। तो दोस्तों ये आसानी से अनुमान लगाया जा सकता है कि छोटे बच्चों को विकास के लिए, उसके शरीर की वृद्धि के लिए प्रोटीन वेरी इंपॉर्टेंट होता है। तो protein is the correct answer. Next question है दोस्तों कि शरीर निर्माण भोज्य पदार्थों में अधिक पाया जाता है, तो इसका भी आंसर होगा प्रोटीन, शरीर निर्माण जहां आ जाएगा। एंड क्वेश्चन ये है कि शरीर, मानव शरीर का निर्माण खंड कौन है, तो भी इसमें प्रोटीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोजन का वह तत्व जिसे शरीर एकत्रित यानी जमा रखने में सक्षम नहीं है, तो कौन सा तत्व है जिसे शरीर जमा नहीं रख सकता, सक्षम नहीं है, वो बाहर निकाल दिया जाता है? तो vitamin is the correct answer. Vitamin हमारे शरीर में जमा नहीं होता यानी एकत्रित नहीं होता, वह सूक्ष्म मात्रा में शरीर में के सामान्य उपापचय के लिए आवश्यक होता है प्रोटीन, विटामिन। इनकी कमी से उत्पन्न रोगों को अपूर्णता रोग माना जाता है, डिफिशियंसी डिजीज बोला जाता है। इन्हें प्रतिदिन भोजन से ग्रहण करना आवश्यक होता है विटामिन्स को, क्योंकि शरीर इन्हें संचित यानी जमा रखने में सक्षम नहीं होता। यद्यपि वसा में घुलनशील विटामिनों का कुछ समय के लिए शरीर में यानी शरीर के यकृत में जमा, यकृत में संचय होता है, जैसे कि विटामिन ए, के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में मुख्यतः जमा शरीर में मुख्यतया वसा जमा होती है। किस रूप में जमा होती है दोस्तों? शरीर में मुख्यतः वसा जो है ट्राइग्लिसराइड और फैटी एसिड के रूप में एडिपोज टिश्यू के नीचे जमा होती है। तो इसका option number C correct answer हो जाएगा, ट्राइग्लिसराइड, फैटी एसिड और एडिपोज टिश्यू की तरह। तो जो हमारे शरीर में वसा होता है दोस्तों, वो ट्राइग्लिसराइड फैटी एसिड में कन्वर्ट होकर के हमारे शरीर के एडिपोज टिश्यू वृक्क के नीचे इस जगहों पर जमा हो जाते हैं, जो हमारे शरीर के एक रक्षा करती है, हमारे शरीर को लुब्रिकेट्स प्रदान करती है। और यह कहाँ पे होती है? रुधिर वाहिनियों के चारों ओर, श्वास नली, आहार नाल। एडिपोज टिश्यू शरीर में कहीं भी अंतराली ऊतक के रूपांतरण से बन सकता है। जो अंतराली जिसे एरियोलर टिश्यू बोलते हैं दोस्तों, उसके प्रभाव से हमारे शरीर में एडिपोज टिश्यू कहीं भी रूपांतरण बन सकता है वहाँ एडिपोज टिश्यू के नीचे। जैसे कि दोस्तों हमारे शरीर में जो त्वचा है, त्वचा की जो तीन परतें होती हैं, एपिडर्मिस, डर्मिस और आंतरिक परत, यानी कि जो एपिडर्मिस होता है सबसे ऊपरी परत होता है, उसके नीचे डर्मिस होता है त्वचा की आंतरिक परत, उससे भी नीचे होता है हमारा एडिपोज टिश्यू, जिसके नीचे हमारी वसा ट्राइग्लिसराइड और फैटी एसिड के रूप में रूपांतरित होकर वहां पे जमा होता है, जो हमारे त्वचा की, बालों की, सभी की रक्षा करता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। पाचन तंत्र एवं पोषण से जिसमें क्वेश्चन आए हुए थे वो यहाँ पे समाप्त होता है। दोस्तों I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आते होंगे। एंड दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। और दोस्तों किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए उसे भी मुझे बताइए, मैं उसको पूरा करने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूंगी। एंड दोस्तों जितने भी टॉपिक्स बचे हुए हैं थियोरेटिकल टॉपिक्स में, उसको भी मैं पूरा करूंगी। आप बस मेरे चैनल पे कंटिन्यू बने रहिए, सभी टॉपिक्स आपको जरूर मिलेंगे। एंड डेली बेसिस पे MCQ जो चल रहा है सीरीज वो चलता रहेगा। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे नेक्स्ट टाइम जो भी मैं वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आप सबको प्राप्त होता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।